जय हिंद साथियों, नमस्कार, welcome to AJ smart classes. तो कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? तो आज हम आपके लिए लेके आए कक्षा दसवीं विषय गणित अध्याय पंद्रह prayikta के कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। हाँ साथियों, वर्ष 2022-23 के लिए आज हम बात करेंगे कि गणित विषय में अध्याय पंद्रह prayikta से किस प्रकार के क्वेश्चन आपको बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। अगर आज का वीडियो आपने लास्ट तक देख लिया तो ये मान लीजिए साथियों कि prayikta से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। जितने नंबर आपको ये देने वाली है prayikta परीक्षा में वो चार अंक है। कितने साथियों? चार अंक का आपका ये चैप्टर है, पूरे के पूरे चार अंक आपको मिल जाएंगे, वो भी बहुत ही सरलता से। बस आज का वीडियो आपको लास्ट तक देखना है। मैं गारंटी देता हूं, आपको सौ परसेंट विश्वास दिलाता हूं कि इस पेपर में हमने ऐसे ऐसे क्वेश्चन रखे हैं साथियों जिनसे ज़्यादा बोर्ड परीक्षा में पूछा नहीं जाएगा। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस पेपर में मैंने सवाल रखे हैं और एक एक प्रश्न, एक एक प्रश्न मान लीजिए साथियों आपको ऐसा लगेगा कि ये तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपको क्या करना है, आपको बस लास्ट तक देखना है। मैं सारे सवाल बताऊंगा साथियों, prayikta को भी समझाऊंगा और एक एक चीज़ बताऊंगा कि इस चैप्टर से आपको किस प्रकार का क्वेश्चन देखने को मिलेगा परीक्षा में। ओके साथियों, तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ये वीडियो को अपने सभी दोस्तों को, भाइयों को शेयर कर दीजिए ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सके। उसके बाद हम शुरू करते हैं आज का हमारे prayikta का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो। तो साथियों स्क्रीन पे आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर लिखा है कि कक्षा दसवीं वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस विषय गणित, ये मेरे मोबाइल नंबर है साथियों। आप किसी प्रकार की कोई भी समस्या हो तो मुझे इन नंबरों पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और सभी दोस्तों को शेयर करना है। अध्याय पंद्रह prayikta की बात करेंगे। बोर्ड परीक्षा के हिसाब से साथियों आपके चार अंक का है। कितने का है? वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की जो परीक्षा होगी बोर्ड, उसके हिसाब से ये चार अंक का आपका चैप्टर रहने वाला है prayikta. prayikta के साथियों कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे वो आपका ताश के पत्तों का हो, पासे का हो, सिक्के का हो या किसी और प्रकार का, सभी प्रकार के क्वेश्चन आज हमने इस वीडियो में रखे हैं, तो आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आपने वीडियो लास्ट तक देख लिया तो prayikta के आपके पूरे नंबर पक्के हो जाएंगे। तो आइए शुरू कर लेते हैं आज का हमारा वीडियो। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ इसमें क्वेश्चन किस प्रकार का आएगा। सबसे पहले साथियों आप यहाँ देखें, इसमें से आपको तीन प्रश्न देखने को मिलेंगे पेपर में। जो आपके बोर्ड परीक्षा का पेपर होगा मैथ का, उसमें आपको तीन प्रश्न देखने को मिलेंगे, जिसमें आपके होंगे one plus one plus two, यानी एक क्वेश्चन एक नंबर का, सेकंड वाला भी एक नंबर का, और जो थर्ड क्वेश्चन है आपको दो नंबर का देखने को मिलेगा। टोटल चार अंक का आपका ये चैप्टर होने वाला है, ठीक है। इसके बाद इस PDF में साथियों आप नीचे आएंगे, ये PDF मैंने इस तरीके से तैयार किया है साथियों कि इसमें क्वेश्चन के साथ साथ मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूले भी रखे हैं prayikta के। ये PDF भी हमारे द्वारा आपको दे दिया जाएगा, कैसे मिलेगा वो मैं आपको आगे बता दूंगा। prayikta के दो सूत्र आपकी बुक में दिए गए। फर्स्ट सूत्र prayikta का वह है अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। क्या है साथियों? अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम, यह आपका सिंपल सा prayikta का फॉर्मूला हो जाएगा। ओके, इसके बाद सेकंड फॉर्मूले की बात करें, prayikta का सेकंड फॉर्मूला क्या है?
पीई, पीई का मतलब है साथियों यहाँ पर किसी भी चीज की या किसी भी वस्तु की आने की prayikta, और पीई डैश इसका मतलब नहीं आने की prayikta बराबर कितनी होती है, एक होती है। ये भी prayikta का सेकंड फॉर्मूला है जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है साथियों, दोनों फॉर्मूले आपको याद रखना है, इन दोनों फॉर्मूले से आपके सभी प्रश्न हो जाएंगे prayikta के। ओके, इसके बाद बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं साथियों हमारे। मैंने लिखा है बोर्ड परीक्षा में बार बार आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। इस पेपर में जो प्रश्न है साथियों पिछले वर्षों के एग्जाम में आए हुए और इस साल नवीन मॉडल पेपरों में जारी PDF से लिए गए सभी क्वेश्चन है साथियों, वेरी इंपॉर्टेंट है, जो बोर्ड ने जारी किए हैं वे सभी प्रश्न यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर वन आता है साथियों, इस साल के modal paper में पूछा गया था, एक पासे को फेंकने पर अभाज्य अंक आने की prayikta क्या होगी। एक पासे को फेंकने पर अभाज्य अंक आने की prayikta क्या होगी? तो साथियों आपको याद रखना है prayikta का फॉर्मूला होता है अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। क्या होता है? अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। अनुकूल का मतलब होता है साथियों जो हमें चाहिए, जो क्या है, जो हमें चाहिए वो क्या होता है, अनुकूल परिणाम होता है। तो अनुकूल देखिए साथियों क्या पूछा है, अभाज्य संख्या पूछा है, यानी अभाज्य अंक। तो पासे में कितनी संख्या होती है? पासे में संख्या होती है साथियों एक, दो, तीन, चार, पांच और छह। छह तक पासे में संख्या देखने को मिलती है। अभाज्य की बात करें साथियों तो अभाज्य कौन कौन सी संख्या है? अभाज्य संख्या जिनमें भाग नहीं जाता है, एक, तीन और पांच। क्या है? एक, तीन और पांच। तो ये टोटल संख्या कितनी हो गई साथियों, गिने इनको, एक, दो, तीन, तीन संख्या हो गई। तो जो चाहिए वो तो ऊपर आ जाएगा यानी तीन, और टोटल संख्या कितनी है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः संख्या है साथियों टोटल। तो आप कर देंगे तीन बटे छः, तीन बटे छः आपकी एकदम राइट prayikta हो जाएगी। आपको ये देखना है, अगर ये कट रहा है किसी संख्या से तो काट लीजिए साथियों, एक बटा दो यानी थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, ठीक है, यहाँ एक बटा दो से ये कट जाएगी, तो एक बटा दो क्या हो जाएगी साथियों, किसी पासे को फेंकने पर अभाज्य अंक आने की prayikta. ठीक है साथियों, आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। कुछ ही नहीं करना आपको, जो चाहिए जो पूछा है वो ऊपर रखना है और जो टोटल परिणाम है कुल परिणाम वो आपको नीचे रखना है। ओके ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन हमारा कंप्लीट हुआ है। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दो की। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक आपको कुछ ही नहीं करना, लास्ट तक देखना है, सभी के आंसर आपको बताए जाएंगे। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, बीस क्वेश्चन आज के वीडियो में हमने रखे हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो बोर्ड परीक्षा में सीधा का सीधा आपको देखने को मिल सकता है। किसी असंभव घटना के होने की prayikta क्या होगी? यहाँ पर वर्ड क्या ध्यान दीजिएगा साथियों, असंभव आया है। असंभव का मतलब क्या होता है साथियों, जो संभव ही नहीं है। तो असंभव घटना के होने की prayikta हमेशा जीरो होती है। कितनी होती है साथियों? जीरो। तो आपका इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? जीरो। जो घटना साथियों घटित नहीं हो सकती है, यानी जिसका घटना असंभव है उसकी prayikta तो जीरो ही होगी ना, तो इसमें आपका राइट आंसर जीरो हो जाएगा।
ओके, क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, वह क्या बोल रहा है देखिएगा, prayikta का अधिकतम व न्यूनतम मान क्या होता है। तो अधिकतम की बात करें तो अधिकतम prayikta का मान एक होता है साथियों। prayikta क्या है, कभी भी एक से ज्यादा नहीं हो सकती है, एक ही इसका अधिकतम मान होता है। और न्यूनतम की बात करें साथियों तो न्यूनतम prayikta का मान जीरो होता है। कितना होता है, जीरो होता है। जीरो से कम prayikta नहीं हो सकती, कम से कम जीरो तो होनी चाहिए। हम ये भी कह सकते हैं साथियों prayikta जीरो से एक के मध्य ही घटित होती है। ठीक है, याद रहेगा। ओके, ठीक है, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो वीडियो को जरूर लाइक कर दे और सभी दोस्तों को, भाइयों को शेयर कर दे ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ सके। ठीक है साथियों, आपके लिए मेहनत कर रहे हैं निरंतर, आपके लिए हम कुछ ना कुछ वीडियो लाते रहते हैं। आज का हमारा ये prayikta का वीडियो था। ऐसे ही करते करते हम आपके लिए धीरे धीरे मैथ के सभी टॉपिकों के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लाएंगे, वो भी बोर्ड परीक्षा से संबंधित। क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है देखिएगा, एक पासे को फेंकने पर सम अंक आने की prayikta. वही बात है साथियों, पासे पर संख्या कितनी होती है, एक दो तीन चार पाँच और छः, छः तक संख्या मिलती है। सम अंक की बात करें साथियों, सम अंक, तो सम अंक क्या होता है पासे में, यानी जिसमें साथियों सम अंक आपको पता होगा दो होता है, चार होता है और छह होता है। विषम बोलता साथियों तो हम लेते हैं एक तीन और पांच को। यहाँ पर सम अंक कितने साथियों, एक दो तीन, तीन अंक के साथियों सम, तो तीन तो लिख देंगे ऊपर, और टोटल कितने साथियों गिनिए इनको, छह नंबर है, तो तीन बटा छः कट के साथियों ये आपका हो जाएगा एक बटा दो। तो वापिस इसमें एक बटा दो आपकी एकदम राइट prayikta हो जाएगी। ठीक है साथियों, सिंपल सा आंसर था। पासे को फेंकने पर सम अंक आने की prayikta पूछे तो आपको सबसे पहले अनुकूल परिणाम निकालने और कुल परिणाम निकालने और उन दोनों को क्या करना है, डिवाइड कर देना है, क्योंकि prayikta का फॉर्मूला ही क्या होता है, अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। ओके, ठीक है, आगे और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आएंगे साथियों, बस आपको लास्ट तक बने रहना है, वीडियो को बीच में नहीं छोड़ना है, वरना आपकी पढ़ाई का काफी अधिक नुकसान हो सकता है। संख्याएं एक दो तीन चार से लेकर पंद्रह तक में यादृच्छा, ये जो वर्ड है साथी साथियों यादृच्छा, ये आपको बहुत बार देखने को मिलेगा। इसका मैं मतलब समझाऊं साथियों तो इसका मतलब होता है, यादृच्छा का मतलब होता है बिना सोचे समझे अचानक से। जैसे मान लीजिए साथियों आपको अपने बैग में से पेंसिल निकालनी है, तो आप क्या देखकर थोड़े निकालते हैं कि अपनी गर्दन को बैग के अंदर डालेंगे और देखेंगे मेरी पेंसिल कहाँ है, ऐसा नहीं करते ना। हम क्या करते हैं साथियों, हाथ को डालते हैं बैग में और पेंसिल को इस तरीके से ढूंढ कर निकालते हैं। तो इसी प्रकार से यादृच्छा से निकाली गई कोई चीज को हम क्या बोलते हैं, अचानक से निकाली गई चीज को यादृच्छा बोलते हैं। तो वो होता है साथियों यादृच्छा। यादृच्छा चार का एक गुणज चुने जाने की prayikta बताइए, एक से लेकर पंद्रह तक। यहाँ पर हमें क्या है, चार का गुणज चुने जाने की prayikta बतानी है। तो एक से लेकर पंद्रह तक में चार के पहाड़े में एक तो चार आता है, एक आठ आता है और एक बारह आता है। इसके बाद सोलह आता है साथियों, लेकिन हमें तो संख्या कहाँ तक दी है, पंद्रह तक ही, तो सोलह हम नहीं लेंगे। तो चार के गुणज कितने हैं हमारे पास, तीन है।
एक दो तीन है, ठीक है, तो तीन तो लिख देंगे मैं ऊपर की साइड, अनुकूल परिणाम हो गया। और कुल परिणाम की बात करें साथियों, संख्या कितनी थी, एक से लेकर पंद्रह तक, तो तीन बट्टे पंद्रह हो जाएगा हमारा एकदम राइट आंसर। क्या हो जाएगा साथियों, तीन बटे पंद्रह। समझ गए? ओके, समझ गए तो वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर देते रहे जिन जिन प्रश्नों के आपको आते हैं। ओके, मैं आपके मैसेज को सीन कर लूंगा साथियों। क्वेश्चन नंबर छः की बात करें तो क्वेश्चन नंबर छः क्या है, एक पासे के उछाल में से तीन से छोटा अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। एक पासे के उछाल में से तीन से छोटा अंक आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। पासा वही होता है साथियों, एक से लेकर छह तक संख्या लिखी होती है, चार पाँच और छः। तीन से छोटा अंक, तो तीन से छोटा साथियों एक तो दो होता है, एक होता है पासे के अंदर, तो यानी दो और एक ही होता है। तो परिणाम कितने, अनुकूल एक और दो, ठीक है, दो परिणाम है। और टोटल संख्या कितनी है साथियों, एक दो और वो छः, ये पासे में तो छः हो जाएगा। इसको हम काटेंगे तो टू के टेबल से ये वन अपॉन थ्री बार कट जाएगा। कितनी बार साथियों, वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री आपका एकदम राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छः की प्रायिकता का। ठीक है, सिंपल सा था कि तीन से छोटा अंक पूछा था ना साथियों, तो तीन से छोटा अंक पासे में तो क्या होता है, दो और एक ही होता है। तो दो अंक हो गए और छह ले लिया, डिवाइड करके एक बटा तीन, इसमें आपका राइट आंसर आ गया। ठीक है, आपको काटना जरूर है साथियों, अगर आप काटेंगे नहीं इन अंकों को, अगर काटेंगे नहीं तो आपका आंसर गलत हो सकता है। कटे तो आपको जरूर काटना है, ना कटे तो आपको छोड़ देना है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, वह क्या बोल रहा है देखिएगा, एक पासे को फेंकने पर विषम अंक आने की प्रायिकता। वही क्वेश्चन साथियों, एक दो तीन चार पाँच और छः, ये पासे में संख्याएं होती है। विषम अंक की बात करें साथियों, मैंने अभी बताया था आपको पहले भी, विषम अंक कौन से होते हैं, विषम अंक आपके होते हैं एक तीन और पाँच। संख्या में बात करें कितने हो गए, एक दो तीन अंक हो गए, कितने, तीन, और टोटल छह होते हैं। काट देंगे साथियों इसको भी एक बटा दो बार, तो एक बटा दो आपकी फिर से राइट प्रायिकता हो जाएगी। मैं साथ ही यहाँ पर डायरेक्ट आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, आपको फॉर्मूला लिखना है प्रायिकता का, अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम। क्या लिखना है, अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम, फिर ये वाला लिखना है, फिर इसको ऐसे काट के बता देना है कि एक बटा दो प्रायिकता आ गई। ठीक है, ओके, यहाँ तक वीडियो आपने देखा है साथियों तो बहुत अच्छी बात है, आगे भी बने रहिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाले हैं, एक एक नंबर के आ रहे हैं अभी तक, उसके बाद दो दो नंबर के भी क्वेश्चन आएंगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से। एक सिक्के को एक बार उछालने पर चित आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। एक सिक्के को एक बार उछालने पर चित आने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो साथियों सिक्के को उछालने पर चित चित आने की प्रायिकता बतानी है। चित को साथियों बता दूं, चित को बोलते हैं हेड, क्या बोलते हैं, हेड। और सिक्के को हम उछालेंगे साथियों तो सिक्के पे दो पहलू होते हैं, एक तो होता है हेड, क्या होता है हेड, और एक होता है आपका टेल। ठीक है, तो हमें सिक्के को उछालने पर क्या आने की प्रायिकता बतानी है साथियों, सिक्के को उछालने पर चित आने की prayikta बतानी है। तो एक सिक्के के अंदर जो चित कितना होता है साथियों, यानी हेड कितना होता है, एक ही होता है, ठीक है। और परिणाम कितने हमारे पास, दो है, यानी हेड भी आ सकता है टेल भी आ सकता है। तो आपकी prayikta हो जाएगी एक बटा दो। क्या prayikta हो जाएगी साथियों, एक बटा दो, क्योंकि हमें चाहिए क्या, हेड चाहिए, तो ऊपर लिख देंगे अनुकूल परिणाम और टोटल परिणाम कितने, दो, है ना, फर्स्ट और सेकंड दो परिणाम है तो नीचे लिख देंगे दो। तो एक बटा दो हमारी एकदम राइट prayikta हो जाएगी अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम के सूत्र से। ओके, इसके बाद साथियों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन भी। ऐसे क्वेश्चन भी बोर्ड परीक्षा में पूछे जाते हैं जिनका एकदम सटीक जवाब होता है, लेकिन बच्चे इनमें गलती कर देते हैं। एक निश्चित घटने वाली घटना की prayikta बताइए। तो साथियों ध्यान दीजिएगा, निश्चित लिखा हो या संभव लिखा हो एक ही बात है। किसी भी निश्चित घटने वाली घटना की prayikta हमेशा कितनी होती है, एक होती है साथियों। कितनी होती है, एक होती है। अगर इसकी जगह लिखा हो अनिश्चित, क्या हो, अगर अनिश्चित लिखा हो इसके पास में निश्चित के अनिश्चित लिखा हो तो उसकी prayikta जीरो होती है साथियों। कितनी होती है, जीरो। लेकिन निश्चित पूछा है तो निश्चित की prayikta आपकी एक होती है। याद रहेगा, ओके, याद रखना है, Board Exam भूलना नहीं है। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या बोल रहा है देखिएगा, यदि पी ई डैश नहीं की prayikta जीरो पॉइंट नब्बे है तो पी ई की prayikta क्या होगी। तो साथियों मैंने आपको फॉर्मूला बताया था कि जो पी ई डैश है प्लस पी ई है उसकी prayikta बराबर कितनी होती है, एक होती है। ये फॉर्मूला ऊपर ही मैंने आपको बता दिया था। तो यहाँ पर पी डैश की जीरो पॉइंट नब्बे दे रखी है और यहाँ पर इसकी हमें बतानी है पी ई की बराबर एक होता है। तो जीरो पॉइंट नब्बे को साथियों इधर भेज के क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे और एक पॉइंट जीरो जीरो में से माइनस कर देंगे जीरो पॉइंट नब्बे को। तो साथियों हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा साथियों जीरो पॉइंट दस। कितना आएगा, जीरो पॉइंट दस आएगा, ठीक है। जीरो पॉइंट एक पॉइंट जीरो जीरो में से जीरो पॉइंट नब्बे माइनस करेंगे तो साथियों हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा जीरो पॉइंट दस। कितना, जीरो पॉइंट दस हमारा एकदम राइट आंसर हो जाएगा। ओके, समझ गए। सिंपल भाषा में कहूँ तो जब भी आपको इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन दे रखा हो साथियों तो आपको क्या करना है, आपको उसको एक पॉइंट जीरो जीरो में से माइनस कर लेना है। क्यों करते हैं, क्योंकि हमारा जो फॉर्मूला था वो दोनों बराबर एक होता है, तो एक की जीरो पॉइंट नब्बे है तो दूसरे की एक में से घटाने पर हमें प्राप्त हो जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें साथियों, ताश की गड्डी का है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। ताश के बावन पत्तों में से एक पत्ता यादृच्छिक चुने जाने पर उसके हुक्म का पत्ता आने की prayikta क्या होगी। हुक्म के पत्ते की बात करें साथियों, आपकी आपको थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए। हुक्म के जो पत्ते होते हैं साथियों तेरह होते हैं। कितने होते हैं, तेरह होते हैं। और टोटल पत्ते कितने दिए गए, बावन दिए गए, तो तेरह बटा बावन कर देंगे।
तेरह बटा बावन कर देंगे साथियों। क्यों करेंगे? क्योंकि अनुकूल परिणाम तेरह चाहिए था, हुकुम के पत्ते लिख दिए। टोटल पत्ते कितने? बावन, बावन लिख दिए। तेरह बटा बावन कट रहा है, ठीक है, हाँ साथियों कट रहा है, एक बटा चार से कट रहा है ये, ठीक है, तेरह के टेबल से साथियों ये कट जाएगा। तो जो आपका राइट आंसर आएगा वो कितना होगा? एक बटा चार होगा। ओके, ठीक है, अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम आपका फॉर्मूला इसमें लग जाएगा। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर बारह की, एक पासे को फेंकने पर अंक सात आने की प्रायिकता क्या होगी? पासे को फेंकने पर साथियों अंक सात चाहिए, तो आप बताइए साथियों जो पासा होता है उस पर संख्या कितनी होती है? एक दो तीन चार पाँच छः, छः तक होती है। क्या, क्या कभी आपने पासे यानी खेलने वाले जो आप लूडो खेलते हैं उसमें कभी आपने सात देखा है क्या? सात अंक होता है क्या? नहीं होता ना, नहीं होता ना साथियों सात। जब उसमें सात अंक नहीं होता तो उसकी प्रायिकता कितनी होगी? उसकी प्रायिकता जीरो होती है साथियों। अनु, अनुकूल परिणाम कितना होगा? जीरो हो गया, और जीरो में छह का भाग देंगे तो क्या आएगा? जीरो आएगा। तो ऐसा जब पूछे कोई भी जिसमें असंभव हो तो असंभव की तो हमेशा प्रायिकता जीरो होती है साथियों। तो इसमें जो घटना असंभव है यानी सात तो आ ही नहीं सकता, तो उसकी प्रायिकता कितनी हो जाएगी? जीरो हो जाएगी। समझ गए? ओके, ठीक है साथियों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें, एक असंभव घटना की प्रायिकता क्या होती है? तो अभी मैंने बताया साथियों, ऊपर ही बताया था, वहां पर अनिश्चित बताया, असंभव एक ही बात होती है, असंभव घटना की प्रायिकता हमेशा जीरो होती है। कितनी होती है साथियों? जीरो होती है असंभव घटना की प्रायिकता। पासे को फेंकने पर सात आना भी क्या है? असंभव था, तो उसकी प्रायिकता जीरो हुई। यहाँ पर असंभव की पूछा है तो यहाँ भी जीरो ही होगी। ओके, इसके बाद बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की साथियों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है क्वेश्चन नंबर चौदह, एक सिक्के को उछालने पर पट आने की प्रायिकता। तो सिक्का साथियों, सिक्के पर एक तो होता है आपका हेड और एक होता है आपका टेल, ठीक है, हेड और टेल सिक्के पर होता है। तो हमें क्या पूछा है साथियों? पट आने की प्रायिकता। पट क्या होता है साथियों? आपका टेल को बोलते हैं। किसके बोलते हैं? टेल को। तो टेल कितना है साथियों? एक है, तो एक लिख देंगे यहाँ पर, एक लिख देंगे साथियों यहाँ पर। उसके बाद परिणाम कितने हैं? फर्स्ट और सेकंड दो परिणाम है तो दो लिख देंगे, तो एक बटा दो आपकी इसमें एकदम राइट आंसर हो जाएगा। एक बटा दो आपकी एकदम राइट प्रायिकता हो जाएगी सिक्के को उछालने पर पट आने की। समझ गए? ओके, ठीक है साथियों, बस थोड़े प्रश्न और है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आएंगे। अब दो दो नंबर के प्रश्न स्टार्ट होने वाले हैं, आपको बस लास्ट तक बने रहना है ताकि आपकी बोर्ड परीक्षा की तैयारी अच्छे से हो जाए। प्रायिकता से किसी प्रकार का क्वेश्चन आए आप कंफ्यूज ना हो, यूं कर दे चुटकी बजा कर। ठीक है साथियों, ओके। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोल रहा है? एक बक्से में, ये जो बक्से वाले थैले वाले क्वेश्चन है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है साथियों। बक्से वाला थैले वाले ऐसे क्वेश्चन आपको पक्का बोर्ड परीक्षा नंबर का पक्का देखने को मिलेगा, इसलिए इसे ध्यान से देखिएगा। एक बक्से में तीन नीली, दो सफेद व चार लाल गेंदें, एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाने पर निम्न आने की प्रायिकता बताइए। नीली गेंद आने की प्रायिकता बतानी है। तो सबसे पहले देखो नीली गेंद कितनी है? तीन है, तो तीन लिख दीजिए ऊपर, ठीक है। अब इनको जोड़ लीजिए कुल परिणाम के लिए, तीन और दो पाँच, पाँच और चार नौ, तो तीन बटा नौ क्या कर देंगे साथियों? तीन बटा नौ कट रहा है, हाँ कट रहा है थ्री के टेबल से वन अपॉन थ्री बार, तो वन अपॉन थ्री आपकी एकदम राइट आंसर हो जाएगी नीली गेंद आने की प्रायिकता।
समझ गए? ओके, लाल गेंद नहीं आने की prayikta, तो लाल गेंद कितने साथियों? चार, तो चार नहीं लानी है, अरे लाल गेंद नहीं लानी है, बाकी तो कुछ भी आ सकता है, तो बाकी कितने बचे? नीली और सफेद, यानी पांच बची, तो पांच लिख दीजिए ऊपर, और टोटल कितनी थी? नौ, तो पांच बटे नौ भी आपकी एकदम राइट prayikta हो जाएगी लाल गेंद नहीं आने की। जब भी आपको ऐसे बोले कि कोई गेंद नहीं लानी है यानी नहीं आए वो, तो उसको छोड़ के बाकी जो दे रखी है शेष उनको जोड़ के लिख दीजिए, सिंपल सा है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या बोल रहा है देखिएगा। दो खिलाड़ी ए और बी टेनिस का एक मैच खेलते हैं, ए के मैच जीतने की prayikta जीरो पॉइंट थ्री एट है और बी के मैच जीतने की prayikta क्या होगी? पहले बताया था साथियों, जब ऐसा कुछ भी हो तो आपको क्या करना है, वन पॉइंट जीरो जीरो में से माइनस कर देना है उसको। ठीक है, वन पॉइंट जीरो जीरो में से माइनस करेंगे तो आपके पास कितने आएंगे साथियों, आपके पास इसका सिंपल सा आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्सटी टू। क्या आ जाएगा साथियों? जीरो पॉइंट सिक्सटी टू आपका इसमें एकदम राइट आंसर आ जाएगा। ओके, समझ गए? ठीक है साथियों, क्योंकि क्यों करते हैं ये, क्योंकि सेकंड फॉर्मूला क्या था, किसी के होने की prayikta नहीं होने की prayikta बराबर कितनी होती है, एक होती है, इसलिए हम इसमें से माइनस कर देते हैं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बोल रहा है, सत्रह साथियों, क्या prayikta कभी ऋणात्मक हो सकती है? तो आप इसमें लिखेंगे नहीं, कुछ भी हो जाए साथियों, धरती पाताल एक हो जाए, prayikta कभी भी ऋणात्मक नहीं होएगी। ठीक है, ठीक है, मजाक था साथियों, लेकिन आपको ये याद रखना है कि prayikta कभी भी ऋणात्मक नहीं होती है। ठीक है, कभी भी ऋणात्मक नहीं होती, क्योंकि prayikta जीरो से स्टार्ट होकर एक पे खत्म होती है, तो ऋणात्मक होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, देखिएगा साथियों, prayikta का सूत्र लिखिए। तो prayikta का सूत्र लिखना है, तो मैंने ऊपर दो सूत्र आपको बता दिए थे, एक तो बताया था अनुकूल परिणाम बटा कुल परिणाम, एक बताया था P E plus P E dash बराबर वन। तो दोनों सूत्र आप ऊपर से लिख सकते हैं, दोनों में से एक भी बता सकते हैं अगर एक नंबर का आए तो। ओके, क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें साथियों, देखिएगा, एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंद है, इस थैले में से एक गेंद यादृच्छा निकाली जाती है, तो prayikta बताइए, वह लाल हो वह लाल नहीं हो। तो लाल होने की prayikta बताऊं साथियों, तो लाल कितनी यहाँ पर तीन दी गई है, तो तीन लिख दीजिए। टोटल कितनी है आठ, तो तीन बटे आठ आपकी इसमें एकदम राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिंपल सा था। लाल नहीं होने की prayikta, तो लाल को भूल जाइए साथियों, तीन नहीं चाहिए पांच चाहिए, तो पांच बटे आठ इसमें आपकी एकदम राइट आंसर की prayikta हो जाएगी। ओके, समझ गए? ठीक है, आशा करता हूँ समझ गए। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें साथियों, लास्ट क्वेश्चन है आज का हमारा ये, बावन तासों की एक गड्डी को फेंटकर एक पत्ता खींचा जाता है, prayikta ज्ञात कीजिए कि वह लाल रंग का हो। तो साथियों लाल रंग के पत्ते होते हैं ताश में छब्बीस, टोटल पत्ते हैं बावन, छब्बीस बटे बावन को काटेंगे तो एक बटा दो आपका इसमें एकदम राइट आंसर आ जाएगा। तो एक बटा दो क्या है साथियों आपकी एकदम राइट prayikta हो जाएगी। ओके, समझ गए? ठीक है, तो साथियों आज हमने कर लिए हैं prayikta के 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कितने साथियों? 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और हमने समझ लिया है कि चैप्टर कितने नंबर का, 4 नंबर का। क्वेश्चन कितने आएंगे साथियों? 4 आएंगे। एक प्लस एक प्लस दो, एक एक नंबर के दो क्वेश्चन और 2 नंबर का एक क्वेश्चन। इस प्रकार से आपको बोर्ड परीक्षा का जो पेपर होगा उसका आपका पैटर्न रहेगा। ठीक है साथियों, साथियों आज का वीडियो आपको पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब बात करते हैं कि ये PDF आपको कैसे मिलेगा। तो आपको क्या करना है साथियों, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको हमारे whatsapp group की लिंक मिलेगी। लिंक पे क्लिक करके whatsapp group में ऐड हो जाना है। ऐड होकर वेट करना है, वहां पर हमारे द्वारा आपको ये PDF भेज दिया जाएगा। ठीक है साथियों, और भी कक्षा 10 से संबंधित modal paper हुए, न्यू पेपर हुए और आपकी पर्सन बैंक, ये सभी आपको वहां पर हमारे द्वारा दे दिए जाएंगे। हमारे यूट्यूब चैनल है साथियों A.J. smart Classes और AJ science centre. AJ smart classes channel पे आप हमारा वीडियो देख रहे हैं। उसके अलावा हमारा एजे साइंस सेंटर चैनल है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगी, वहां पर हम साइंस के टॉपिक को पढ़ाते हैं। ठीक है साथियों, काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ाते हैं, तो वो भी आप सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। मेरा नाम है साथियों Ajay Kumar, ये मेरे नंबर दिए गए। कोई भी समस्या आपको पढ़ाई से संबंधित आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं, आपकी मदद की जाएगी। ओके, तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, जुड़े रहिए साथियों हमारे साथ।